इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Donamem Forte Tablet एक डॉक्टर के पर्चे की दवा है जिसे अल्जाइमर रोग के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह याददाश्त और विचारों में सुधार करके मध्यम से गंभीर अल्जाइमर की प्रगति को धीमा करने में मदद करता है। यह तंत्रिका संकेतों के संचरण में शामिल केमिकल मैसेंजर के स्तर को भी बढ़ाता है। Donamem Forte Tablet को खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है, लेकिन पेट की गड़बड़ी से बचने के लिए आप इसे खाने के साथ ले सकते हैं। हालांकि ब्लड में इस दवा के समान लेवल को बनाए रखने के लिए इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है। कोई खुराक न छोड़ें, लेकिन अगर आप इस दवा की कोई खुराक लेना भूल गए हैं तो आपको जैसे ही याद आए इसे ले लें। चाहे आप बेहतर महसूस करें तो भी इलाज का पूरा कोर्स खत्म करें और अचानक इसे लेना बंद न करें। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, भूख में कमी और सिर दर्द आते हैं। इससे चक्कर आने और नींद आने जैसी समस्याएं आ सकती हैं। इसलिए जब तक आपको पता न हो कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक ड्राइव या ऐसा कोई काम न करें जिसमें एकाग्रता की ज़रूरत होती है। इस दवा को लेते समय खुद को हाइड्रेट रखने के लिए पर्याप्त मात्रा में फ्लूइड पिए, क्योंकि इस दवा से डायरिया यानी कि दस्त हो सकता है। अगर आपको कभी दिल की समस्या, पेट के अल्सर, एपिलेप्सी या अस्थमा हुआ हो तो इस दवा का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को इस बारे में बताना चाहिए। इसके अलावा यदि आप अन्य दवाएं ले रहे हैं तो वे इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं, इसलिए सुरक्षित रहने के लिए अपने डॉक्टर को इस बारे में बताएं। अगर आप गर्भवती है, प्रेगनेंसी प्लान कर रही है या स्तनपान करा रही हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।